दोस्तों, आपने सेपक टकरा का नाम सुना होगा। मैं आपको बता दूं कि वो ऐसा खेल है जो बहुत कम लोगों ने देखा है और बहुत कम लोग जानते हैं इसके बारे में। तो आइए सबसे पहले हम स्क्रीन पे देख लेते हैं ये खेल जो मैं आपको वीडियो दिखा रहा हूँ, उसकी बात करने वाले हैं हम नेशनल खिलाड़ी से। तो दोस्तों, देखा आपने कि किस तरह से हमारी T N N twenty four news channel की स्क्रीन पे जो आप गेम देख रहे थे बहुत कम लोगों ने देखा है। और मैं आपको मिलाने वाला हूं इंटरनेशनल खिलाड़ी से, और वो खिलाड़ी हैं इस नागपुर के ही। दोस्तों, खेल की कोई ज़ात नहीं होती, प्रतिभाओं की कोई कमी नहीं होती, ज़रूरत होती है उन हीरो की जो जौहरियों को ढूंढ के निकालते हैं। एक ऐसा ही हीरा हमारे सामने खड़ा है और आप देख रहे हैं कि अंतर्राष्ट्रीय खेल सेपक टकरा में इंडिया के लिए गोल्ड मेडलिस्ट लाने वाले ईरशाद सागर साहब से हम आपको मिलाने वाले हैं, जिन्होंने अपने फैमिली का, अपने परिवार का ही नाम नहीं बल्कि महाराष्ट्र नहीं भारत का नाम रोशन किया है। बहुत बहुत स्वागत है और मुबारकबाद हमारे T N N twenty four news की तरफ से कि आपने भारत का नाम रोशन किया है।
Thank you sir. Ji sir, thank you sir, thank you sir. Ji sir.
ये खेल कौन सा होता है, कैसे होता है, उसके बारे में हमें जानकारी दीजिए। हमारे साठ लाख दर्शक आपको देख रहे हैं टी एन एन पे।
जी, सबसे पहले तो मैं बताना चाहूँगा कि जो सेपक टाकरा गेम है ये 1982 से इंडिया में आया हुआ है और इसका हमारे यहाँ जो महाराष्ट्र एसोसिएशन के जो हमारे सेक्रेटरी थे पहले, उन्होंने ये गेम लेके आए हैं, सलीम बेग सर।
जी। जी।
उसके बाद हमारे सेक्रेटरी चेंज हुए doctor Y V Pandey sir, जो उन्होंने हमारे बहुत हेल्प किए। और जब हम स्कूल में थे, अंजुमन हाई स्कूल में जब हमने एडमिशन लिए, वहाँ पे हमारे कोच हैं जनाब जावेद राना सर, वो अभी हाल ही में प्रिंसिपल बने हैं अंजुमन हाई स्कूल के, जूनियर कॉलेज के। तो उन्हीं ने हमें इस गेम के बारे में बताए, हमें कोचिंग दिए और हमें इस गेम के बारे में स्टार्ट कराए और हमें कोचिंग करते रहे। आज भी वो हमारे साथ है और जो हम यहाँ पहुँचे हैं वो उनकी बदौलत, हमारे मम्मी की दुआ, हमारे चचा की मेहनत, हमारे ऊपर हमारे ऊपर भरोसा, हमारी फैमिली का।
कैसा लग रहा है कि आपने इंटरनेशनल गेम खेला है और आपको अभी अभी पुरस्कार भी मिले हैं बहुत ज़्यादा, और अभी आपको प्रवीण दटके जी जो है उन्होंने भी आपको यहाँ आकर सम्मानित किया।
जी।
काफ़ी खुश देख रहा हूँ मैं, आपकी माहौल माहौल बना है आपके यहाँ, खुशियों का माहौल बना है और काफ़ी लोग खुश हैं यहाँ से कि आपने इतना बड़ा अचीवमेंट लिया है।
जी जी। हाँ।
तो इसमें ये गेम खेले कैसा जाता और ये नेशनल इंटरनेशनल लेवल पे चलता है?
जी बिल्कुल, ये गेम होता है जैसे अपना जो इसका जो कोर्ट साइज़ होता है, ये अपना बैडमिंटन का जो कोर्ट होता है इसका साइज़ वही होता है, बस इसमें होता ये है कि तीन प्लेयर के अकॉर्डिंग ये गेम को हुआ जाता है।
जी। जी।
तीन प्लेयर एक साइड होते हैं और तीन प्लेयर एक साइड होते हैं।
जी।
इसमें वॉलीबॉल का जो रूल होता है, तीन टच में आपको क्रॉस, हाँ वो तो हाथ से खेला जाता है, बट इसमें स्टार्ट के टाइम ही आप हाथ से बॉल को फेंक के स्टार्ट किया जा सकता है।
लेकिन वो तो हाथ से खेला जाता है। हाँ।
उसके बाद आप मिनिमम वन टच और मैक्सिमम थ्री टच में आपको क्रॉस करना ही होता है।
एक तरफ से दूसरी तरफ विदाउट हैंड, पूरा बॉडी का आप यूज़ कर सकते हैं।
ओह अच्छा। मैं देख रहा था कि आप फिल्मी स्टाइल में उछल उछल के फाइट कर रहे हैं, जिस तरह से आ, हम लोग कराटे में देखते हैं, मार्शल आर्ट में देखते हैं ऐसा।
जी। हाँ। जी। जी। एक्चुअल इसमें होता यूँ है कि अगर आप हेड से भी यूज़ कर सकते हैं, पैरों से भी यूज़ कर सकते हैं, चेस्ट भी ले सकते हैं, तो बट इसमें हाथ का यूज़ नहीं होता। जब गेम स्टार्ट होता है देन तभी इसको हाथ से बॉल फेंक के स्टार्ट किया जाता है। अदरवाइज़ जैसे आपने देखा होगा वीडियो में, उसमें पूरा पैर का ही यूज़ होता है मैक्सिमम, हेड का और पैर का। तो इसमें जंप करके आप मार सकते हो, रोल स्पाइक मार सकते हो, सन बैक स्पाइक मार सकते हो, सर्विस होता है। इसमें तीन पोजीशन होती है, एक फीडर होता है, एक टेकॉन्ग होता है और एक स्ट्राइकर होता है।
हम्म, हम्म।
और इसकी पांच लोगों की टीम होती है, बट टीम इवेंट में इसके इवेंट वाइज होते हैं, बट इसके टीम इवेंट में टीम होती है पंद्रह की।
यार खाते क्या हो यार, इतना उछलते हो, इतनी बड़ी जंप मारते हो, और अभी हम आप, आपके साथ इंटरव्यू कर रहे हैं, एकदम आप साधारण से लग रहे हैं, बात कर रहे हैं हमारे साथ इंटरव्यू में, लेकिन हमने जब आपकी वीडियो देखा तो हम खुद चौंक गए कि यार इतना इतना एक्सपर्ट बंदा कि इसको उछल उछल के हवा में आप फाइट कर रहे हैं इस तरह से।
जी।
तो ये ट्रेनिंग कहाँ से मिल जाती है आपको?
ये हमारे जो महाराष्ट्र एसोसिएशन के जो हमारे कोच हैं doctor Y V Pandey sir, वो हमें कोचिंग करते हैं। अमित सर हैं, अमृता दीदी हैं, बट हमें जहाँ से स्टार्ट हुआ है जावेद राना सर, उन्होंने हमें मेन इस गेम में लाए हैं।
हम्म।
और आज भी अंजुमन कॉलेज से, High school and junior college के, अभी वो हाल ही में प्रिंसिपल भी है अल्हम्दुलिल्लाह।
अंजुमन कॉलेज से? जी। हम्म, हम्म।
तो उन्होंने हमें इस गेम के बारे में बताया और आज तक के वो हमारे साथ ही है। हमारे दीदी जो है अमृता पांडे, उन्होंने हमारे इस गेम में हमें सिखाया। अमित कंवर सर इस्लाम कॉलेज में है वो पीटीआई, तो उन्होंने हमें बताया इस गेम के बारे में। आज भी हमें कोचिंग देते हैं सर लोग, तभी हम उसके वजह से यहाँ तक आए। और इंटरनेशनल जाने का मकसद हमारा, जो हमारे इंटरनेशनल के जो हमारे कोच रहे हैं हेमराज सर, दहिया सर, ये लोगों ने हमारी बहुत हेल्प की है, उन्होंने हमें बहुत चीज़ें सिखाई है, तभी हम जाके यहाँ तक पहुँचे हैं।
दोस्तों मैं आपसे जो मिला रहा हूँ ना, जो स्क्रीन पे आप देख रहे हैं ना, ये इंटरनेशनल खिलाड़ी हैं जिन्होंने अभी अभी गोल्ड मेडल भी लाया है। और मैंने कहा कि नागपुर ही नहीं, महाराष्ट्र नहीं, बल्कि भारत का इन्होंने नाम रोशन किया, साथों साथ पूरी खानदान का नाम रोशन भी किया। देखिए ये बॉल है, यही वो गेंद है, यही बॉल है जिसे पैर से मारा मारा जाता है और वो नेट के ऊपर से
जी, नेट के ऊपर से गोल हाँ क्रॉस किया जाता है।
द- दागा जाता है, तो तब जाके क्रॉस करके गोल मिलता है।
जी जी।
तो हमने वॉलीबॉल सुना था, फुटबॉल सुना था, लेकिन एक नए गेम की शुरुआत जो ईरशाद सागर ने की है वो वाकई में एक चौंकाने वाले तत्व है। और हम आपको इसके वीडियो भी आ, दिखा रहे हैं कि किस तरह से इन्होंने इस गेम को खेला और खेलकर अपना नाम रोशन किया। कितने मेडल्स मिले अभी तक के आपको, क्या उपलब्धि है?
अभी तक तो हमारा लास्ट ईयर अभी सीनियर नेशनल हुआ था, उसमें हमें डबल इवेंट में सिल्वर मेडल आया था। उसके बाद हमारा नेक्स्ट हुआ है खासदार टूर्नामेंट, जो हमारे नितिन गडकरी सब कराते हैं टूर्नामेंट हर साल नागपुर शहर में, उसमें हमें इस बार हमें गोल्ड मेडल आया है। अंजुमन स्पोर्ट्स एकेडमी से तरफ से हम खेलते थे, खेले उसमें, तो उसमें हमें गोल्ड मेडल प्राप्त हुआ है।
अच्छा, ये ये जो बॉल है ये पैरों से मारना होता है, नेट से इधर के उधर, तो अगर वो गिर गया तो?
तो अगर आपकी तरफ गिरे, जैसे बैडमिंटन में बॉल कॉक नीचे गिर जाता है तो पॉइंट अपोजिट टीम को मिलता है, सेम इसी में अपने को मार के उनके कोर्ट के अंदर गिराना होता है बॉल, उनसे बचा के। अगर हम उसके कोर्ट में मार देते तो पॉइंट अपनी टीम को मिल जाता है।
अभी नितिन गडकरी जी जो खेल का जो प्रदर्शन चालू है हमारे यहाँ, खेल खासदार खासदार का जो गेम चल रहा है, मैंने सुना है कि वहाँ से भी आपने एक ट्रॉफी लाया है।
जी। खासदार। जी, खासदार क्रीड़ा जी, अभी हम खासदार टूर्नामेंट में यहाँ फाइनल जीते हैं नागपुर में।
अच्छा अच्छा, ये गेम अगर किसी बच्चे को खेलना है या जो रुचि रखता है इसके अंदर, इंटरेस्ट रखता है, तो वो कैसे इस गेम को अपनाए?
जी। जैसे ये गेम को स्टार्ट करने के लिए हम सबसे पहले जो छोटे बच्चे होते हैं, हमारे स्कूल्स के जो बच्चे होते हैं, अभी नागपुर में तो बहुत सारी जगह अंजुमन में और दीनानाथ में और स्लब में, कॉलेज में, डीएनसी में और बहुत सारी जगह सेंट एंथोनी स्कूल और बहुत सारी स्कूलों में ये गेम किया जाता है। सेंट जोसेफ कॉन्वेंट जहाँ हम अभी कोचिंग कर रहे हैं फेटरी में, वहाँ पे भी ये गेम खेला जाता है। तो छोटे बच्चों से स्टार्ट किया जाए, जगलिंग से स्टार्ट, देन ये धीरे धीरे आगे इम्प्रूव होता है गेम।
ये नेशनल और इंटरनेशनल दोनों खेला जाता है।
जी, इंटरनेशनल और एशियन गेम्स में भी ये टूर्नामेंट, ये मैच होता है गेम।
ऐसे कितने अपने महाराष्ट्र के बच्चे हैं इसमें कुछ?
हाँ, इसमें महाराष्ट्र के पूरी टीम है, हमारी महाराष्ट्र की टीम है। अभी जो हुआ था उसके अंदर भी हमारी महाराष्ट्र की टीम पार्टिसिपेट की है नेशनल में।
दोस्तों, ईरशाद सागर के गले में जो आप देख रहे हैं, मैं कैमरा से कहूँगा कि वो फोकस करें, वो नेशनल जो आप देख रहे हैं ना, ये national south Asia championship का मेडल है जो आप देख रहे हैं।
south Asian
तो और ये बहुत बड़ी उपलब्धि है अपने आप में कि इस तरह से मेहनत करना और मेहनत कर कर आगे बढ़ना, जब तक फैमिली का सपोर्ट नहीं होता है। लेकिन मैं आपको एक और चौंकाने वाली बात बता दूं कि इनके फादर नहीं हैं। जब ये सात साल के थे तभी इनके फादर की डेथ हो, हो गई थी और इन्होंने, इनके चाचा ने इनको यहाँ तक पहुँचाया। तिल तिल कर तालाब भरता है ना, तो उसी तरह आज ये तालाब एक समंदर का रूप लेता हुआ हमें नज़र आ रहा है। और कहीं ना कहीं पूरे रिश्तेदार और फैमिलियों की आ, के नाम को उन्होंने रोशन किया। तो हम उनके चाचा से भी मिलाना चाहेंगे आपको, उनके चाचा से भी हम बात करने की कोशिश करते हैं। तो आपके चाचा ने आपकी पूरी परवरिश करी?
जी, हमारे चाचा, हमारे मम्मी, हमारे भाईजान हैं, बड़े वाले दो भाईजान, वो सब मिलके हमारी परवरिश की है। हमारे चाचा ने बहुत मेहनत की हमारे ऊपर, तभी आज जाके हम यहाँ इस हमारे चाचा का नाम है मोहम्मद आबिद खान।
क्या नाम है आपके चाचा का? मोहम्मद आबिद खान साहब, आइए साहब। वालेकुम सलाम जी। ये है इनके चाचा जिन्होंने बचपन से उनकी परवरिश की और आज जाकर उस हीरे को और भी चमकता हुआ हीरा बना दिया। कैसे, क्या कहना चाहेंगे कि आ, आपके भतीजे,
हमको तो बहुत खुशी हो रही है इस बात की कि हमारा बच्चा इंटरनेशनल खेल कर आया और वो भी इंडिया के लिए गोल्ड मेडल लेकर आया है। ये सब उनकी मेहनत है और अल्लाह का एहसान है कि उन्होंने इनको इस लायक बनाया कि इस उरूज पे पहुंचाया है। अल्लाह का लाख लाख एहसान है, हम लोग इसका शुक्रगुजार है और बहुत ज़्यादा शुक्र अदा कर रहे हैं अल्लाह का।
इनके वालिद साहब का कब इंतकाल हो गया था?
इनके वालिद साहब का 2001 में इंतकाल हुआ था एक्सीडेंट में।
उसके बाद आपने ही पूरी परवरिश की, पढ़ाई लिखाई सब?
जब तो ये बच्चे छोटे थे, माश साढ़े पाँच साल के थे ये।
साढ़े पाँच।
ये बड़े वाले भतीजे हमारे वो आठ साल के थे उस वक्त, साढ़े आठ साल के थे।
हाँ।
जब से अब खैर अपन तो जो अपनी कोशिश थी बच्चों को पढ़ाने की और ये करने की, वो कोशिश की है, लेकिन बाकी मेहनत बच्चों की है जिन्होंने ये उरूज पाया, ये मुकाम पे पहुँचे और उन्होंने अपने साथ साथ हमारा भी नाम रोशन किया है।
दोस्तों, दिल में आग होती है ना तो उसे कोई रोक नहीं सकता, चाहे आपके पास पैसा हो या ना हो, स्थिति कुछ भी हो, परिस्थिति कुछ भी हो, लेकिन अगर मन में आग रही ना तो इंसान हर चीज़ को अचीव करता है। क्या कहना चाहेंगे हमारे पूरे देश के खिलाड़ियों से, क्या कहना चाहेंगे जो अपने आप में मायूस होते हैं, डरते हैं, उन्हें कोई मोटिवेट करने वाला नहीं मिलता? खुद आप अपने आप में एक मोटिवेट हो, आपने इतने बड़े-बड़े पुरस्कार और जो हमारे भारत का नाम रोशन किया, तो खुद अपने आप में एक मोटिवेट हो, क्या मोटिवेट करना चाहिए?
मैं बस यही कहना चाहूँगा कि हमारे जो बच्चे लोग हैं इंडिया के, मैं चाहूँगा कि वो इस गेम को सीखे, खेले और जितने जल्दी हो सके। ये गेम दिखने में हार्ड दिखता है, लेकिन अगर आप प्रैक्टिस करोगे, रेगुलर प्रैक्टिस करोगे, इसमें रेगुलर प्रैक्टिस बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप थोड़ा प्रैक्टिस करके छोड़ दोगे तो ये गेम नहीं होगा।
कब से कब प्रैक्टिस करते हैं आप, कब से कैसे?
हम इसको मॉर्निंग और इवनिंग दोनों टाइम करते हैं practice, morning fitness and then evening में हमारा गेम प्रैक्टिस होता है।
मॉर्निंग में कितने बजे जाते हैं आप?
मॉर्निंग में हमारा छः से सात एक घंटा प्रैक्टिस होता है।
लेकिन आज के बच्चे तो साढ़े नौ दस बजे से पहले नहीं उठते।
नहीं, बट वो उठेंगे तभी तो वो आगे बढ़ पाएंगे ना। तो वो मॉर्निंग में थोड़ा फिटनेस करके शाम में अगर गेम रेगुलर थोड़ा भी प्रैक्टिस करेंगे तो वो गेम में बहुत अच्छा बन सकते हैं और इस गेम को थोड़ा खेलने में वो गेम जल्दी से इम्प्रूव हो सकता है, but regular practice must important.
दोस्तों, हम आपको जिनसे बात करा रहे थे ना, वो ईरशाद सागर उनका नाम है और मैं आपको नागपुर के बजरिया से इस खबर को दिखा रहा हूँ। फिर मैं आपको लेके चलूँगा यहाँ इस बैनर की ओर, कैमरामैन से कहूँगा कि वो उस बैनर की ओर घुमा ले कि आप देख रहे हैं कि अंतर्राष्ट्रीय खेल सेपक टाकरा में इंडिया के लिए गोल्ड मेडल, मेडल, मेडल जीतने पर ईरशाद सागर को बहुत बहुत बधाई, मुबारकबाद। जिस तरह से आप ये देख रहे हैं कि ये शील्ड इनके हाथ में है और यही वो शख्स है जिन्होंने इस गेम को अपने नाम कर लिया। तो दोस्तों, ये बहुत बड़ी बात है कि हमारे भारत के लिए गर्व की बात है। और मैं ये भी कहूँगा कि भारत में प्रतिभाओं की कोई कमी नहीं है, ज़रूरत है सरकार को ऐसे बच्चों की मदद करना जिससे सरकार का नाम, देश का नाम और हमारे परिवार का नाम रोशन हो। होता यह है कि बच्चे तो बड़े होनहार होते हैं, लेकिन उन्हें सहूलियत नहीं मिलने के कारण वो कहीं ना कहीं उनकी आवाज़ जो है वो दब के रह जाती है। तो चाहिए सरकार को कि सरकार आगे आए, ऐसे बच्चों के लिए मदद करें, पैसों का इंतज़ाम करें और उससे रिलेटेड जो टूल्स लगते हैं उसकी भी मदद करें। यह है वो ईरशाद सागर जिन्होंने नेपाल को भी हराया है, भारत का नाम वहाँ भी उन्होंने रोशन किया। तो बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ T N N twenty four news channel से जुड़ने के लिए।
Thank you sir, thank you.
हमारे T N N twenty four news की तरफ से हम ईरशाद सागर साहब को और इनकी कोच, इनकी पूरी टीम को बहुत बहुत बधाई देते हैं और धन्यवाद देते हैं कि ऐसे बच्चों को आप एक अच्छे रास्ते पे ले जा रहे हैं। तो बने रहिए मेरे साथ और देखते रहिए T N N twenty four news. Cameraman Sanjay Tiwari के साथ रियाज शेख, नागपुर।